अस्सलाम वालेकुम, this is Aqsa Mehmood and welcome to my channel. मेरी आवाज़ आपको शायद थोड़ी भारी भारी लगे, मैं सो के नहीं उठी हूँ बल्कि सब सो रहे हैं और मैं उठी हुई हूँ। रात के दो बज रहे हैं और मैं वॉइस ओवर कर रही हूँ। एनीवेज, मैं अभी कमेंट्स पढ़ रही थी अपनी वीडियोस के, तो बड़े इंटरेस्टिंग मुझे कमेंट नजर आए एक वीडियो के नीचे, और वहाँ पे कमेंट्स एक से बढ़कर एक हैं सारे और बड़ी डिबेट छिड़ी हुई है भाई। स्क्रॉल करती जा रही थी मैं कमेंट, लेकिन इस कमेंट पे आगे मैं रुक गई और मैंने स्क्रीनशॉट ले लिया और इतना इंटरेस्टिंग ये कमेंट लगा कि मैंने सोचा इस पे वीडियो ही बना दी जाए। कमेंट कुछ ये है कि इनामुल्ला कह रही हैं या कह रहे हैं, क्या अमरूद ख्वाब में खाते देखना लड़की पैदा होने की अलामत है? तो I think मैंने ये कमेंट पढ़ा होगा और फिर मैंने उस पर ये रिएक्शन दिया था। मतलब ये मिथ कुछ ज़्यादा ही बेतुकी सी नहीं है। तो मेरे उस रिएक्शन पे वो बहन या भाई जो भी हैं उन्होंने मुझे बाकायदा एक्सप्लेन किया कि सच में ऐसा काफ़ी बार सुना है कि जो ख्वाब में अमरूद तोड़ के खाए उसके घर बेटी पैदा होती है। इस पर आपका क्या कहना है? मैं स्पीचलेस थी ये कमेंट पढ़ के और रिएक्शन मैंने दे दिया था, उसके बावजूद वो पूछ रही हैं या पूछ रहे हैं कि इसके बारे में आपका क्या कहना है। इस तरह के और भी बहुत सारे कमेंट्स हैं जो कि मैं एक एक करके आपको पढ़ के सुनाती हूँ। शिराज खान कह रही हैं या कह रहे हैं, मेरा आपसे एक क्वेश्चन है, ज्यादा लोग कहते हैं कि अगर प्रेगनेंसी के टाइम लेफ्ट ब्रेस्ट स्वेल हो जाए तो लड़की होती है और अगर राइट स्वेल हो जाए तो लड़का। प्लीज मुझे इसके आंसर दीजिए, क्या ये सही है? नहीं जी, ये बिल्कुल भी सही नहीं है, ऐसा कुछ भी नहीं होता, ये सिर्फ मिथ बनाई हुई है। किसी के साथ ऐसा हो गया होगा या उसने ऐसा एक्सपीरियंस किया होगा तो उसने ऐसी बात कह दी होगी। इस तरह के जो ये मिथ्स है ना, ये सिर्फ किसी किसी का एक्सपीरियंस होता है जो उसने शेयर कर दिया होता है, हम उसको रियल समझने लगते हैं, सच समझने लगते हैं। एक कमेंट भी कुछ इसी टॉपिक से रिलेटेड है। शहरी तरार कह रही हैं, अस्सलाम वालेकुम, मुझे आपसे पूछना था कि टेन वीक्स हुए हैं हमल को, डॉक्टर ने कहा है कि बेबी लेफ्ट साइड पे है। मतलब कौन सी डॉक्टर हैं जो बेबी का बता रही हैं कि वो लेफ्ट साइड पे है या राइट साइड पर है? मुझे आज तक तो किसी डॉक्टर ने नहीं बताया कि आपका बेबी लेफ्ट साइड पर है या राइट साइड पर है। लेफ्ट और राइट साइड पर डिस्कशन मैं बहुत दफ़ा कर चुकी हूँ कि भाई अगर Placenta इम्प्लांट होती है आपके लेफ्ट साइड पे, यूट्रस के लेफ्ट साइड पे, भाई एम्ब्रियो आके वो इम्प्लांट हो जाता है, वो कहीं पे भी आके इम्प्लांट हो सकता है, उसकी मर्जी होती है। ऐसा नहीं होता कि लड़का होता है तो वो लेफ्ट साइड पे ही इम्प्लांट होगा और लड़की होती है तो उसको पता होता है कि भाई मैं लड़की हूँ और मुझे राइट साइड पर ही जाना है। तो एम्ब्रियो इतना छोटा होता है कि उसमें अभी ब्रेन भी डेवलप नहीं हुआ होता, तो उसको कैसे पता चलेगा कि भाई मैं आया फ्यूचर में मैं लड़की होंगी तो मुझे लेफ्ट साइड पे जाना है या राइट साइड पे जाना है, मैं पहले से ही डिसाइड कर लूँ, उसको डायरेक्शन कैसे पता चलेगी एम्ब्रियो को। और I don't know ये कौन सी डॉक्टर है जो खुद बता रही है कि आपका बेबी लेफ्ट साइड पे है और वो फिर मुझसे पूछ रही है कि बेबी बॉय है या फिर बेबी गर्ल है। मैंने अपनी सारी प्रेगनेंसीज में कभी अपने बेबी को लेफ्ट या राइट पे मूवमेंट करते हुए या महसूस करते हुए नहीं सुना, आई I mean mean, महसूस किया।
मुझे नहीं समझ में आता कि ख़वातीन किस तरह से लेफ्ट साइड पे बेबी को फील करती हैं या राइट साइड पे फील करती हैं। देखिए, टमी जो है वो हमारी बॉडी के दरमियान में होती है और वो कोई बहुत बड़ा रूम नहीं है कि बच्चा जो है वो जाके एक तरफ कोने में लेफ्ट साइड पे बैठ जाएगा या राइट साइड पे बैठ जाएगा। इतना छोटा सा रूम होता है तो वो कैसे बच्चा लेफ्ट या राइट साइड पे सुकड़ के बैठ सकता है। और ख़वातीन एक्सपीरियंस भी कर लेती हैं, फील भी कर लेती हैं। एक इसी से रिलेटेड कॉमेंट है, वो भी मैं आपको पढ़ के सुनाती हूँ। Heart beat never determine, Meena ने कॉमेंट किया, I think ये मेरी हार्ट बीट वाली जो मैंने वीडियो बनाई थी जिसमें मैंने बेबी हार्ट बीट का बताया था कि उससे जेंडर पता नहीं चलता, उसको एक्सप्लेन किया था। उसके नीचे उन्होंने कमेंट किया था, वो एग्री कर रही हैं कि heart beat never determines gender, my baby girl heart rate was one seventy two and baby boy heart rate was one sixty five. उन्होंने सिंपली अपना एक्सपीरियंस यहाँ पे लिख दिया एग्री करते हुए। उसके नीचे कमेंट आए हैं, बहन उनसे पूछ रही है, हालांकि उन्होंने साफ साफ लिख दिया, उसके बावजूद वो पूछ रही हैं कि आपका एंटीरियर Placenta में लड़की हुई थी और पोस्टीरियर Placenta में लड़का हुआ था। मींस ऊपर उन्होंने हार्ट रेट को डिस्कस किया था अपना एक्सपीरियंस और नीचे वो Placenta पे आ गई हैं। मैंने अपने चैनल पर वीडियोस बना दी हैं कि एंटीरियर पोस्टीरियर Placenta और हार्ट रेट सबको मैंने एक्सप्लेन कर दिया डिटेल से कि इससे कुछ नहीं पता चलता। और I think ये अब टॉपिक इतना ज्यादा सैचुरेटेड हो गया है कि इस पे मजीद वीडियोस बनाना वक्त का जिया करना है। एक बार मैंने वीडियो बना के साफ साफ कह दिया कि उससे नहीं पता चलता, ना हार्ट बीट से ना प्लासेंटल पोजीशन से। फिर भी लोग उसी वीडियो के नीचे कमेंट करते चले जा रहे हैं कि प्लीज हमारा बता दें जेंडर प्लीज। अच्छा, एक बहन ने मुझसे पूछा है कि can you please tell what is the pregnancy symptoms did you have in your both pregnancies. First of all मेरी दो प्रेगनेंसीज नहीं थी, मेरी चार प्रेगनेंसी हैं अल्हम्दुलिल्लाह अब तक। ये शायद उस वक्त चैनल पे नहीं आई होंगी, इन्होंने कमेंट कर दिया होगा उसी वीडियो को देखकर। जहां तक Placenta की बात है तो वो मैंने एक वीडियो बनाई हुई है अपने चारों बच्चों के जो ultrasound में प्लासेंटल पोजीशन है उस पर मैंने पूरी वीडियो बनाई हुई है, वो भी रिक्वेस्टेड वीडियो है। अवेलेबल हुआ था, मैं यहाँ आई बटन पे उसका लिंक लगा दूंगी, डिस्क्रिप्शन में भी लिंक लगा दूंगी और यहाँ स्क्रीन पर भी उसका थंबनेल शो कर दूंगी। जहां तक बात है मेरी सारी प्रेगनेंसीज की सिम्टम्स की, तो इंशाल्लाह फिर उस पर वीडियो बना दूंगी। मैंने अपनी सारी प्रेगनेंसीज में क्या क्या सिम्टम्स फील की, क्या क्या सिम्टम्स मेरी थी, इंशाल्लाह इस पे मैं डिटेल से वीडियो बना दूंगी। अच्छा जी, मैंने मुश्किल से अपने चैनल पर तीन से चार इस तरह की वीडियोस बनाई है जिसमें मैंने बताया है, कंफर्म किया है कि जेंडर पता नहीं चलता है हार्ट बीट और Placenta वगैरह से। उसके बावजूद एक कमेंट उसमें इस तरह का आया हुआ है कि Aqsa Mehmood प्लीज़ आप मुझे अपना व्हाट्सएप या एफ बी साइट बता दें, मैंने आपको अपना अल्ट्रासाउंड पिक भेजनी है। सिस्टर, मैंने पूरा अल्ट्रासाउंड डिटेल से पूरा समझाया है, पढ़ के बताया है कि आप किस तरह से रीड कर सकती हैं अपना अल्ट्रासाउंड। ये वाली वीडियो डिटेल से देख लें, नहीं समझ आ रहा दोबारा से देख लें, फिर नहीं समझ आ रहा फिर दोबारा से देख लें, डाउनलोड करके रख लें। I don't think so कि ऐसी कोई वीडियो यूट्यूब पे मौजूद है जिसमें इतनी डिटेल से एक एक चीज मेंशन की गई है, एक एक चीज मैंने एक्सप्लेन की है। आप अल्ट्रासाउंड आराम से पढ़ सकती हैं। इतना सब सिखाने के बावजूद अगर आप लोग कॉमेंट कर रहे हैं तो it means कि आप वीडियो सही से नहीं देखते हैं, देखते तो हैं लेकिन समझना नहीं चाहते हैं, लर्न नहीं करना चाहते हैं। अदीला गुल, आपकी तरह और भी बहुत सारी लेडीज ने मुझसे ये बात कही है कि हम अपना अल्ट्रासाउंड भेजना चाहते हैं आपको। सिक्सटी थाउजेंड प्लस सब्सक्राइबर्स कि अगर मैं ultrasound पढ़ने बैठ गई तो वीडियो नहीं बना सकती, मैं कोई काम ही नहीं कर सकूंगी फिर तो। मैं इस वीडियो को आप देख के खुद से समझने की कोशिश करें और अपना ultrasound रीड करें, इंशाल्लाह आप सीख जाएंगी। अच्छा जी, इसी टॉपिक से रिलेटेड एक और कमेंट मेरी नज़रों से गुजरा है। आसिया अजीज़ कह रही हैं, मैम नेट में वही दिखा रहे हैं, उनका कहने का मतलब ये है एफ एच आर हाई रहे तो girl, if not F H R low रहे तो बॉय। तो आसिया अजीज़, आपकी इस बात से मैं बिल्कुल एग्री करूंगी। नेट का इनका मतलब है गूगल। हम कुछ भी हमें सर्च करना होता है हम सबसे पहले गूगल करते हैं, और माशाल्लाह से जो हमारे गूगल बाबा हैं, जिसको सब ऑथेंटिक कहते हैं या एटलीस्ट मानते हैं, वो इस मामले में बिल्कुल ज़ीरो हो चुके हैं। I think ये सारी मिसकॉन्सेप्शन जो है ना वो गूगल से ही आई है। गूगल बाबा ने बहुत बार कह दिया है, आप सर्च करेंगे आपको यही कहता वो नजर आएगा कि एफ एच आर इतनी हो या हार्ट बीट इतनी हो तो बॉय होता है या गर्ल होती है, प्लासेंटल पोजीशन ये वाली हो तो बॉय होता है और या गर्ल होती है।
तो
ये गूगल साहब पे जो है ना ये केस करना पड़ेगा, ये ठीक इन्फॉर्मेशन नहीं दे रहे हैं, ये मिसकॉन्सेप्शन फैला रही है। एनीवेज, एक और कमेंट है, लाजमी है कि अगर लड़की राइट में हो तो लड़का लेफ्ट में हो हो गया या फिर एक साइड पर भी दोनों हो सकते हैं। वही बात अगेन जो मैं पहले कह चुकी हूँ, कोई भी बच्चा एक साइड पर नहीं होता है टमी में, वो पूरी टमी में होता है। मुझे नहीं समझ आता कि बच्चे को क्या अंदर डर लग रहा है, वो जो एक साइड पे छुप के बैठ गया है। ये बात ही मुझे अभी तक समझ नहीं आती है कि बच्चा कैसे एक साइड पर हो सकता है। अच्छा जी, सुमला अब्बास कह रही हैं कि अपने सारे बच्चों का Placenta बता दीजिए। सुमला, ये वाली वीडियो देख लें, इसके अंदर मैंने डिटेल से अपनी सारे बच्चों की प्लासेंटल पोजीशन बताई हुई है। यास्मीन खातून ने अपना एक्सपीरियंस शेयर किया है कि मेरा बेबी का मूवमेंट राइट साइड में होता था और मुझे बेबी गर्ल हुई। तो ये सिर्फ यास्मीन खातून का एक्सपीरियंस हो सकता है और हो सकता है कि ऐसा ही किसी और लेडी ने भी, बहुत सारी लेडीज ने ऐसा फील किया हो। इसका मतलब ये नहीं है कि गर्ल जो होती है वो सिर्फ राइट साइड पर ही किक मारती है या राइट साइड पर ही वो मूवमेंट करती है।
है।
कॉमन सेंस वाली बात है कि बच्चे को पता होता है क्या उस टाइम के राइट साइड क्या है और लेफ्ट साइड क्या है। Anyways, this video is all about these all funny messages. कुछ मैसेजेस हैं जो मैंने आपको वीडियो में शो किए हैं। रोजाना की बुनियाद पर इतने सारे मैसेजेस इस तरह के आते हैं और अब इस वीडियो को देखने के बाद भी इसी वीडियो के नीचे भी इसी तरह के कमेंट आएंगे। नहीं समझा सकते हम लोगों को जिनको नहीं समझना होता, कुछ भी आप कर लें वो इसी गलत फहमी में रहेंगे जिसमें वो रहना चाहते हैं। सो I hope के वीडियो शायद इंटरेस्टिंग लगी हो। मिलते हैं इंशाल्लाह फिर नेक्स्ट वीडियो में। अल्लाह हाफिज़।